नमस्कार, welcome to career mantra 9.1। मैं ankit yadav आपके अपने youtube channel में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम UPSSSC के लिए वीडियो वन दरोगा और जूनियर असिस्टेंट के लिए कंबाइंड सीरीज लेकर के आए हैं। इस सीरीज का नाम है त्रिदेव ब्रह्मास्त्र सीरीज। इस क्लास में हम सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस करेंगे और सेट नंबर ये आज की क्लास का 8 रहेगा, एट्थ क्वेश्चन, एट्थ सेट है, ठीक है। तो इससे पहले इसका मतलब ये है, इससे पहले कि हमने 7 सेट कंप्लीट कर लिए, अगर आपने वो ना देखे हो तो जरूर देख लीजिए। इस सीरीज में हम अभी फिलहाल में 50 क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, मतलब कि वीडियो के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस लेकर के आ रहे हैं। आगे चल के हम 60 क्वेश्चन और 40 क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भी लाएंगे। पर आपको प्रैक्टिस करनी है तो प्रैक्टिस के लिए 60 क्वेश्चन मिले या 50 मिले या 40 मिले, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। आपको प्रैक्टिस करिए, अपना सिलेबस रिवाइज करिए और प्रैक्टिस करिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपका कमेंट हमारे लिए बहुत प्रीसियस है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध, बौद्ध प-, बौद्ध पवित्र स्थल निर्जना नदी के तट पर स्थित है? हाईलाइटर नहीं था, मैंने पेन ले लिया है। अब फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ। कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निर्जना नदी के तट पर स्थित है या निर्जना नदी पर था? तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं, बोध गया, कुशीनगर, लुम्बिनी या फिर ऋषिपत्तनम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बोध गया। बोध गया जो है आपका इस नदी के तट पर स्थित था, ठीक है। अब इससे रिलेटेड फैक्ट्स जान लेते हैं। तो बोध गया में ही गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। और इसके पश्चात गौतम बुद्ध को महात्मा, गौतम बुद्ध को बुद्ध कहा जाने लगा, ठीक है। इनको क्या कहा जाने लगा? बुद्ध कहा जाने लगा। तभी से यह स्थल बौद्ध धर्म के अनुयायियों के लिए महत्वपूर्ण हो गया है। वर्ष 2002 में यूनेस्को द्वारा इस शहर को विश्व धराहर, विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया, विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बुद्ध को परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? देखो सभी क्वेश्चन एक साथ इन्होंने ले लिए, इंपॉर्टेंट पर जो आ सकते हैं। तो बुद्ध को परिनिर्वाण जो प्राप्त हुआ था वो कहाँ प्राप्त हुआ था? ऑप्शन है बोध गया में, कुशीनगर में, राजगृह में या वैशाली में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कुशीनगर में। अब परिनिर्वाण का मतलब होता है मृत्यु। बोध गया में, कुशीनगर में इनकी क्या हुई थी? मृत्यु हुई थी, ठीक है। तो ये जो जगह है मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनारा को बोलते थे पहले, अब जो है कुशीनगर हो गया है। तो वहां पर इनकी मृत्यु हुई थी 483 ईसा पूर्व में। कब हुई थी? 483 ईसा पूर्व में हुई थी, ठीक है, इनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। और जो इन्हें इसीलिए इसे क्या बोला जाता है? महापरिनिर्वाण बोला जाता है। इस घटना को क्या बोला जाता है? महापरिनिर्वाण, ठीक है। और बोध गया उरुवेला में महात्मा ज्ञान, महात्मा बुद्ध को क्या हुआ था? ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोध गया में, ठीक है। इससे पहला जो क्वेश्चन था। और ऋषिपत्तनम सारनाथ में इन्होंने क्या किया था? प्रथम उपदेश दिया था, जिसको किस घटना के नाम से जाना जाता है? धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन अक्सर करके बनते रहते हैं, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, जन्म, मृत्यु और इनको ज्ञान की प्राप्ति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाई दरवाजा किस विश्व विरासत स्थल में है? ठीक है, ऑप्शन है हुमायूं के मकबरे में, महाबोधि मंदिर समूह में, कुतुब मीनार में या लाल किले के परिसर में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कुतुब मीनार में। अलाई दरवाजा जो है कुतुब मीनार में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अच्छा, और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं बता देता हूँ यहीं पर। अलाई जो दरवाजा है उसकी जो निर्माण किया था वो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। कुतुब मीनार के निकट इसको बनवाया था। इसका निर्माण लाल पत्थरों तथा संगमरमर के द्वारा किया गया है। अलाई दरवाजा कुतुब मीनार विश्व विरासत सूची में स्थित स्थित है, मतलब सूची में शामिल है। यह प्रारंभिक तुर्की कला का एक श्रेष्ठ नमूना है। इसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी ने जो बनाए थे वो सीरी का किला, हजार खंबा महल, ये सब का निर्माण कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 104, भारत पर तैमूर ने किस वर्ष आक्रमण किया था? ठीक है, ऑप्शन है हमारे पास बारह सौ चौरानवे में, चौदह सौ सत्रह में, बारह सौ तेरह में या तेरह सौ अठानवे में। तो जो तैमूर था उसने आक्रमण जो किया था तेरह सौ अट्ठानवे में किया था। अब उस समय तुगलक वंश के अंतिम शासक नसरुद्दीन महमूद का शासनकाल चल रहा था। ठीक है, और तुगलक वंश और दिल्ली दोनों के लिए विनाशकारी ये सिद्ध हुआ था। ठीक है, जो तैमूर ने आक्रमण किया था दोनों के लिए बहुत परेशानी साबित हो गई थी यहाँ से। किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी? ऑप्शन है फिरोज शाह तुगलक ने, गयासुद्दीन तुगलक ने, अलाउद्दीन सिकंदर शाह ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या? गयासुद्दीन तुगलक ने। B option is right. Ghiyasuddin Tughlaq ने ही तुगलक वंश की नींव रखी थी और इसे गाजी मलिक के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और इसकी जो नींव रखी थी वो 1320 में रखी थी। कब रखी थी? 1320 में इसकी निर्माण नींव रखी थी। सिंचाई हेतु निर्माण के लिए गयासुद्दीन तुगलक जो था वो पहला शासक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेरिंगपल्लम की लड़ाई में अंग्रेजों ने किस पराजित किया था? ऑप्शन है हैदर अली को, पेशवा माधव राव को, टीपू सुल्तान को या पेशवा बाजी राव प्रथम को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टीपू सुल्तान को। ठीक है, सी ऑप्शन इज राइट. ठीक है, और ये जो युद्ध हुआ था ये युद्ध हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे में। कब हुआ था? सत्रह सौ निन्यानवे में। सेरिंगपट्टम या फिर श्रीरंगपट्टम भी इसे बोलते हैं कि युद्ध में अंग्रेजों ने सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान को हरा दिया था। इसे चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान पूर्णतः पराजित हो गया था और मैसूर पर ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन हो गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं हमारा, बम्बे, बम्बई, बॉम्बे भी बोला जाता है। अब छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल से थाने तक भारत की पहली यात्री ट्रेन किस वर्ष चली थी? ठीक है, पहली यात्री ट्रेन किस वर्ष चली थी ये हमें बताना है। ऑप्शन है 1935 में, उन्नीस सौ पच्चीस, अठारह सौ पच्चीस में, अठारह सौ तिरपन में या फिर 1840 में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है अठारह सौ तिरपन में। पहली यात्री ट्रेन अठारह सौ तिरपन में चली थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपरों में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के governor general Lord William Bentinck ने सती प्रथा को समाप्त करने हेतु वर्ष डैश में कानून पारित किया था। तो किस वर्ष इन्होंने कानून पारित किया था ये हमें बताना है। 1819 में, 1825 में, 1829 में या फिर 1832 में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1829 में। 1829 में जो है इन्होंने ये कानून पारित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार के तहत आता है। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसे बोला जाता है? ऑप्शन है मौलिक अधिकारों को, कानूनी अधिकारों को, संवैधानिक अधिकारों को या फिर प्राकृतिक अधिकार को बोला जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है मौलिक अधिकार। जो संवैधानिक का उपचार है वो आर्टिकल 32 में है, 32 में है, और 32 आर्टिकल हमारा मौलिक अधिकार में शामिल है, ठीक है। तो इसे मौलिक अधिकार बोला जाता है, ये ऑप्शन इज राइट, ठीक है। अब जो मौलिक अधिकार है वो टोटल जो है अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 में शामिल किए गए हैं, ठीक है। तो और ये भाग कौन सा है? भाग है हमारा, ये पूछ लिया जाता है, भाग हमारा 3 है, ठीक है। भाग 3 में आर्टिकल 12 से 35 के में शामिल किए गए हैं। और जो उपचारों का अधिकार है, ये आर्टिकल कौन सा है? ये आर्टिकल है हमारा 32, 32 आर्टिकल में ये शामिल है, तो ये इसी के अंतर्गत आ गया, तो मौलिक अधिकार होगा ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मार्च 2019 में उपलब्ध जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? कर्तव्य की बात हो रही है, ठीक है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात करेंगे, फिर हम पूरा डिटेल समझेंगे। 6, 7, 9 या 11। तो हमारे इस समय 11 कर्तव्य हैं, ठीक है। डी ऑप्शन इज राइट, 11 कर्तव्य हैं। अब इससे रिलेटेड फैक्ट जान लीजिए। सरदार स्वर्ण सिंह, एक सरदार स्वर्ण सिंह हुए थे, तो उन्होंने जो है उन्होंने स्तुति की थी 42वें संविधान संशोधन के तहत 1976 में भाग 4 का में, किसमें? भाग 4 का बोल सकते हैं या ए भी बोल सकते हैं। भाग 4 का में जो है ये मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे और इन मौलिक कर्तव्यों को आर्टिकल के अगर तहत बात की जाए तो आर्टिकल 51 ए में इनको जगह दी गई थी, ठीक है। तो ये मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। पहले ये मौलिक कर्तव्य हमारे कितने थे? 10 थे। फिर जो है एक संशोधन हुआ आठ, क्या नाम है, छियानवेवां, छियासीवां, एटी सिक्स संशोधन के तहत कितने मौलिक कर्तव्य, फिर एक और जोड़ दिया गया, वो कौन सा था? 11वां मौलिक कर्तव्य जोड़ दिया गया, जिसमें था 6 से 14 वर्ष तक की उम्र के बच्चों को अभिभावक द्वारा बच्चों को शिक्षा जरूर उपलब्ध कराई जाएगी। तो इस तरह से हमारे कर्तव्य कितने हो गए? 11 कर्तव्य हो गए। पहले हमारे 10 कर्तव्य जोड़े गए थे, पहले तो कर्तव्य थे ही नहीं संविधान में, फिर उसके बाद 10 कर्तव्य जोड़े गए आर्टिकल 42 के तहत, कौन से? संशोधन 42 के तहत, ठीक है, अमेंडमेंट 42 के तहत। फिर उसके बाद 1976 में, फिर उसके बाद एक और कर्तव्य जोड़ा गया छियासी संविधान संशोधन के तहत, छियासीवें संविधान संशोधन के तहत वो जोड़ा गया था 2002 में। कब जोड़ा गया था? 2002 में जोड़ा गया था आर्टिकल फिफ्टी, 51 ए में ही, ठीक है। और ये ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य था, और ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य में ये था कि 6 से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों को अभिभावक जो है शिक्षा उपलब्ध कराएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, भारतीय भारत के संविधान के डैश के अनुसार राष्ट्रपति के पास अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है, ठीक है। तो अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस आर्टिकल के तहत होती है? ऑप्शन है 123, 121, 125 या फिर 127। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है 123। 123 के तहत राष्ट्रपति जो है अपना अध्यादेश जारी कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा होने के पहले अपना त्याग पत्र किसको सौंपता है? ठीक है, अपना जो है रिजाइनिंग लेटर है वो किसे सौंपेगा? मुख्य न्यायाधीश को, उपराष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को या फिर लोकसभा अध्यक्ष को? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है उपराष्ट्रपति को। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को सौंपता है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को सौंपता अपना त्याग पत्र, ठीक है। और ये जो होता है 56(1 के तहत होता है। आगे है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घाटी हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित है? ऑप्शन पढ़ लेते हैं, कारेकबास, भागीरथी, काठमांडू या अराकू। तो अराकू जो है आपकी किसमें स्थित है? हिमालय पर्वत श्रेणी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? खासी जयंती पहाड़ियां, गारो पहाड़ियां, मिकिर पहाड़ियां या शिलोंग पहाड़ियां? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है शिलोंग चोटी। शिलोंग चोटी जो है मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी है और इसकी ऊंचाई है उन्नीस पैंसठ। कितनी है? Nine one nine six five metre, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, काराकोरम पर्वत श्रृंखला में, में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन है नंदा देवी, केटू, नंग, नंगा पर्वत या फिर माउंट एवरेस्ट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है केटू। केटू जो है काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी है। इसको गॉडविन ऑस्टिन भी बोला जाता है और इसकी ऊंचाई है वो है eight six one one metre, ठीक है। केटू विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। केटू की ऊंचाई विश्व के सर्वोच्च शिखर एवरेस्ट पर, पर्वत 8848, जो एवरेस्ट है वो 8848 है, ठीक है। 8848 मीटर से सिर्फ कितनी कम है? 237 मीटर ही कम है, ठीक है। इसमें से, इस वाले में से इसको हम लेस कर देंगे तो हमारे पास जो निकल के आएगा वो इतना निकल के आएगा 237 मीटर, तो इतनी ही कम है ये, ठीक है, के टू जो है। और अच्छा एक चीज और, एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रह गया 114 में क्वेश्चन, इस 114 में क्वेश्चन में ये वर्ड आया शिलोंग। तो शिलोंग जो जगह है, शिलोंग शहर है, वो पूरब का स्कॉटलैंड भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो शिलोंग शहर को पूरब का स्कॉटलैंड भी बोला जाता है, तो ये आप याद रखेंगे। और भी क्वेश्चन है, ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हमारा आगे। निम्नलिखित में से कौन सी भूमि किसी भी देश के स्वामित्व में नहीं है? नहीं है। बा, बानुआत, अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड या सोलोमन द्वीप। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अंटार्कटिका। अंटार्कटिका जो द्वीप है, मतलब उस पर जो है आपकी हर समय बर्फ जमी रहती है, तो वो किसी के स्वामित्व में नहीं है, किसी भी देश के स्वामित्व में नहीं है। वहां पर वैज्ञानिक क्या करते हैं, हर देश के वैज्ञानिक जा जाकर के अपना रिसर्च सेंटर या मतलब रिसर्च सेंटर बनाते हैं, जिससे क्या है कि पृथ्वी की खोज वगैरह कर सकें कि ये पृथ्वी कैसे बनी है। इस तरह से रिसर्च सेंटर है वहाँ पे, और कुछ खास नहीं है, ठंडी ठंड है वहाँ पे, बर्फ ही बर्फ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महाद्वीप जिसे the land of golden fleece कहते हैं के नाम से जाना जाता है, तो उसे कौन सा महाद्वीप है? ऑप्शन है यूरोप, एशिया, अफ्रीका या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया है हमारा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, डी ऑप्शन इज राइट. अब इसे the land of golden fleece इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर जो है सबसे ज्यादा सर्वाधिक ऊन का उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूरोप के यूरोप के उच्चतम पर्वत शिखरों में से माउंट एल्ब्रुस कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है जर्मनी में, स्विट्जरलैंड में, रूस में या फिर यूक्रेन में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो रूस में हो जाएगा। ठीक है, D C option is right. ये जो माउंट एल्ब्रुस जो पर्वत है वो रूस में स्थित है। यह काकेशक काकेशक पर्वत की सर्वोच्च चोटी है। ठीक है, यह यूरोप का सबसे ऊंचा पर्वत भी है। एल्ब्रुस पर्वत एक शांत ज्वालामुखी, कैसा ज्वालामुखी है? शांत ज्वालामुखी है। काकेशक पर्वत एशिया और यूरोप महाद्वीप की सीमा पर स्थित है। इतना इंपॉर्टेंट है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कौन है? भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो कैसी अर्थव्यवस्था है, किस पर टिकी हुई है? सेवा क्षेत्र पर, वित्तीय क्षेत्र पर, पर पर्यटन क्षेत्र पर या फिर कृषि क्षेत्र पर। तो अभी तक जो भारत की अर्थव्यवस्था है वो कृषि क्षेत्र पर व्यवस्थित है, ठीक है, आधारित है। भारतीय व्यवस्था का मेरुदंड कृषि है, ठीक है, और इसे जो है जीवन रेखा भी कहा जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, भारतीय व्यवस्था अर्थव्यवस्था को क्या बोला जाता है? तो जीवन रेखा भी कहा जाता है, क्योंकि होता क्या है कि 49% जो पॉपुलेशन है वो किसी ना किसी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि पर ही निर्भर है। ठीक है, ये जो आंकड़ा है ये 2017-18 के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? ठीक है, फर्स्ट प्राइमरी प्रोडक्ट कौन है? कृषि है, उद्योग है, सहकारिता है या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो हमारा क्वेश्चन सही हो जाएगा कृषि। प्राथमिक क्षेत्र हमारा कौन सा है? कृषि है। ठीक है, प्राथमिक क्षेत्र में कौन आता है? कृषि। द्वितीय क्षेत्र में आते हैं विनिर्माण और तृतीय क्षेत्र में आते हैं सेवा सेवा के क्षेत्र। ठीक है, वस्तु एवं सेवा कर, वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी भारत में 1 जुलाई को पेश किया गया था। मतलब किस सन में पेश किया गया था? 2014 में, 2016 में, 2017 में या फिर 2018 में। तो जो जीएसटी आया था वो 2017 में आया था। सी ऑप्शन इज राइट, 2017 में जीएसटी आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश का सहारनपुर शहर निम्नलिखित में से किस कला और शिल्प के लिए प्रसिद्ध, विश्व प्रसिद्ध है? ठीक है, चूड़ियां बनाने के लिए, इत्र एवं सुगंधित सुगंध बनाने के लिए, लकड़ियों पर नक्काशी करने के लिए या कालीन बनाने के लिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है चूड़ी बनाने के लिए, इत्र एवं सुगंध के लिए, लकड़ी पर निकासी के लिए या फिर कालीन के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन इज राइट, लकड़ी पर नक्काशी के लिए सहारनपुर प्रसिद्ध है। ठीक है, और जो ये उत्तर प्रदेश का भदोही जिला है वो कालीन के लिए है। तो कालीन के लिए कौन सा है? भदोही या बदोही, ठीक है, भदोही या बदोही एक ही बात है। ठीक है, और आपका फिरोजाबाद जो है कांच की चूड़ियों के लिए, तो ये है आपका फिरोजाबाद चूड़ियों के लिए, फिरोजाबाद। ठीक है, इत्र एवं सुगंध के लिए कन्नौज है आपका, कन्नौज। ठीक है, उत्तर प्रदेश का नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में सिरेमिक सिटी, मतलब किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? ऑप्शन है लखनऊ को, मुरादाबाद को, प्रयागराज, इलाहाबाद को या फिर खुर्जा को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है खुर्जा को। खुर्जा को जो है सिरेमिक सिटी बोला जाता है, इस सिरेमिक्स उद्योग के कारण इसे सिरेमिक सिटी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश के कौन से शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है आगरा, कानपुर, इटावा या फिर सीतापुर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो बी ऑप्शन सही है, कानपुर। कानपुर शहर को जो है चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है। वैसे चमड़े का काम जो होता है वो कई जगह पर होता है, जैसे कि कानपुर में, लखनऊ में, मेरठ में, बरेली में, आगरा में और दयालबाग में। ठीक है, पर सबसे ज़्यादा कानपुर में होता है, तो इसलिए चर्मोद्योग की राजधानी से बोला जाता है कानपुर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चमड़े की वस्तुओं के लिए, चमड़े की वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध जिले कौन कौन से हैं? आगरा, कानपुर, सोनभद्र, इलाहाबाद, जौनपुर, रामनगर या फिर मुरादाबाद, लखनऊ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आगरा और कानपुर। आगरा और कानपुर में सबसे ज़्यादा चमड़े का काम होता है इसे, और कानपुर जो है लेदर सिटी के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर प्रदेश किस कढ़ाई शैली के लिए विश्व प्रसिद्ध है? ऑप्शन है सोजनी, रबारी, चिकनकरी या कांथा। तो C option is right, chikankari. जो कुर्ते वगैरह आते हैं, चिकन के कुर्ते आते हैं, चिकन की मतलब क्या होता है, धागे से इसकी कढ़ाई होती है कपड़े के ऊपर, तो इसे चिकनकारी बोला जाता है। और ये सबसे ज़्यादा फेमस है वो लखनऊ की फेमस है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चिकनकारी। और चिकनकारी जो ये कला है इसका जो श्रेय जाता है वो जाता है नूरजहां को। ठीक है, नूरजहां ने इसकी खोज की थी, इस तरह से हम मान सकते हैं इसे। आगे चलते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर चिकनकारी साड़ियों नामक सुंदर कढ़ाई वाली साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है? तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? लखनऊ। चिकन का काम कहाँ होता है? सबसे ज्यादा लखनऊ में होता है।
निम्नलिखित में से कौन सा स्थान कांच की चूड़ियों और कांच की बनी वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है फर्रुखाबाद, फिरोजाबाद, फतेहपुर या फिर फैजाबाद। तो इससे पहले क्वेश्चन एक आया था, उसमें मैंने बताया था फिरोजाबाद। फिरोजाबाद चूड़ियों वगैरह के लिए प्रसिद्ध है, कांच के सामान के लिए। B option is right. Next question है हमारा, क्रोम, क्रोम, सफारी या ओपेरा के बीच क्या समानता? तो ये तीनों चीजें क्या हैं ये हमें बताना है। वेब बिच, विचरक इंग्लिश में बोलते हैं वेब ब्राउजर, खोजी इंजन हिंदी इंग्लिश में बोलते हैं सर्च इंजन, सोशल मीडिया विवरण स्थल मतलब कि साइट्स या फिर वेबसाइट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है वेब ब्राउजर है सभी। इसमें हम खोज करते हैं, कोई भी सामान, कोई भी कोई भी वर्ड डालते हैं और इसको ही सर्च करके देता है इससे रिलेटेड सारी साइट्सों को, तो वेब ब्राउजर बोले जाते हैं, ओपेरा, सफारी और क्रोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्राउलिंग, इंडेक्सिंग और रैंकिंग शब्द किससे संबंधित है? धोखाधड़ी, फिशिंग से, खोजी इंजन या सर्च इंजन से, ब्राउजर से या फिर इंटर सेवा प्रदाताओं से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है खोजी मतलब कि सर्च इंजन से ये रिलेटेड है सारे वर्ड, क्रॉलिंग, इंडेक्सिंग और रैंकिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 131, Microsoft Word files में क्लिपबोर्ड की सामग्री को पेस्ट करने के लिए किस कीबोर्ड की शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं, मतलब पेस्ट करने के लिए। तो ये सबको पता होगा, control plus V, control plus V का यूज हम पेस्ट करने के लिए करते हैं, कंट्रोल प्लस सी का यूज हम करते हैं कॉपी करने के लिए, ठीक है, कंट्रोल प्लस पी का यूज करते हैं प्रिंट करने के लिए, और कंट्रोल प्लस एक्स का यूज यूज करते हैं वो हम कट करने के लिए करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो आपको ध्यान ही होगा, पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस we करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट की प्रकोष्ठ या सेलों की संख्या प्रविष्ट की जाती है तो वे पूर्व निर्धारित स्थिति में बाय डिफॉल्ट डैश के द्वारा होती हैं, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट किधर की तरफ आती है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में, तो वो हमें बताना है। बाईं ओर संरेखित, केंद्र की ओर संरेखित, दाईं ओर संरेखित या समपार्श्विक, मतलब जस्टिफाइड रहती है, मतलब दोनों तरफ बराबर रहती है, मतलब दोनों तरफ एक सा लगता है, इस तरह से आती हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दाईं ओर संरेखित होती हैं, किधर की तरफ होती हैं? दाईं ओर संरेखित होती हैं। C option is right. Next question है, एम एस पावर पॉइंट में, एम एस पावर पॉइंट में डैश आपको एक विषय के समस्त संरूपण फॉर्मेटिंग को कॉपी करने की और इसे दूसरे विषयों में प्रयोग करने में सहायता करता है। क्या का सहायता करता है? Format slide, format all, format paste या फॉर्मेट पेंटर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पेंटर, मतलब कि हमने जो भी फॉर्मेटिंग दे रखी है, कलर दे रखा है, साइज दे रखा है, फॉन्ट का साइज दे रखा है, जो कौन सा स्टाइल दे रखा है, वो सब फॉर्मेट पेंटर के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। तो ये हेल्प करता है format painter. B D option is right.
नींबू निचोड़ने की मशीन प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है, तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है या कोई नहीं है, ठीक है। तो नींबू निचोड़ने की जो मशीन होती है वो द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक होता है, ठीक है। मतलब जो उत्तोलक होते हैं उसमें तीन चीजें होती हैं, आलम्ब होता है, आयास होता है, भार होता है, ठीक है। अब आप देखो इसमें कैसे याद करेंगे, कोई एक चीज बीच में होगी और दो चीज दोनों तरफ होंगी, तो आप बीच वाली चीज को याद रखिए, आराम से याद कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो फर्स्ट श्रेणी का जो उत्तोलक होता है उसे याद करने का तरीका देखो, तो फर्स्ट श्रेणी का जो उत्तोलक होता है उसमें आलम्ब, आयास और भार के बीच में होता है, तो क्या हो गया आपका, आलम्ब बीच में हो गया। क्या हो गया आपका, आलम्ब बीच में हो गया, ठीक है। अब बात आती है इसमें ऑप्शन जो होते हैं हमारे, अब इसके एग्जाम्पल जो मैं बता दूं आपके प्रथम श्रेणी वाले के कैंची, प्लायर, शीशा, झूला, ये सब होते हैं। अब जो सेकंड वाला होता है, सेकंड वाला जो होता है उसमें आपका क्या होता है कि आलम्ब और आयास के बीच में क्या होता है, भार होता है। तो बीच में क्या आ गया, भार आ गया, ठीक है, बस याद करिए, ठीक है। इसके एग्जाम्पल है सरौता, नींबू निचोड़ने की मशीन, एक पहिया से कूड़ा ढोने वाली गाड़ी। अब जो थर्ड वाला है तो थर्ड वाला क्या होगा, थर्ड वाले में क्या होगा, थर्ड वाले में देखो फर्स्ट में आलम्ब हो गया, सेकंड में भार हो गया, थर्ड में क्या होगा, आलाम, आलम्ब, आयास, आयास रह गया है, ठीक है, तो आयास होगा, आयास बीच में होगा, बाकी दोनों चीजें बराबर में होंगी। तो इसके एग्जाम्पल है चिमटा, किसान का हल, मनुष्य का हाथ, ये सब क्या हो गए, तृतीय श्रेणी के एग्जाम्पल हो गए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं बता ही चुका हूँ, द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक है नींबू निचोड़ने की मशीन, इसमें जो है भार बीच में होता है। आगे चलते हैं, जी का मान न्यूनतम होता है विषुवत रेखा पर, उत्तरी ध्रुव पर, दक्षिणी ध्रुव पर या कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए ऑप्शन इज राइट, विषुवत रेखा पर जी का मान सबसे ज्यादा कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है? थर्मोसेटिंग है, ऑप्शन है हमारे पास पॉलीथीन, बैकेलाइट, पीवीसी या पॉलीएस्टर। तो बैकेलाइट, बैकेलाइट जो है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है और बाकी तीनों के तीनों नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वरित चांदी, त्वरित चांदी निम्नलिखित में से किसका एक उत्पाद है? चांदी का, लोहे का, पारा का या फिर मैग्नीज का? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा पारे का। त्वरित चांदी जो है पारे का एग्जाम्पल है। इसको जो है क्विड सिल्वर या त्वरित चांदी भी बोलते हैं। इसका परमाणु क्रमांक जो होता है वो 80 होता है। कितना होता है? 80 होता है। इसका जो मुख्य अयस्क होता है पारे का वो सिनेबार होता है। क्या होता है? सिनेबार। और ये जो ये कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त डैश के माध्यम से गुर्दे में प्रवेश करता है। बाह्य श्रेणी फलक धमनी के द्वारा, वक्र धमनी के द्वारा, कक्षा धमनी के द्वारा, अंत प्रकोष्ठ धमनी के द्वारा। तो ये जो है आपका रक्त जो है वक्र धमनी के द्वारा जो है आपके गुर्दे में प्रवेश करता है।
ठीक है, और ये शुद्ध वगैरह करता है। पूरा डिटेल बता देता हूँ मैं आपको यहीं पर। वक्र जो है रक्त धमनी द्वारा प्रवेश तो करता ही है। धमनियां ऐसा रक्त वाहिका हैं जो शरीर के विभिन्न भागों को ऑक्सीजन युक्त रक्त को पहुंचाती हैं। वक्र धमनी वक्र को ऑक्सीजन युक्त रक्त पहुंचाने का कार्य भी करती हैं। आगे चलते हैं हम लोग। रक्त स्कंदन विकार किसकी कमी के कारण होता है? कैल्सीफेरॉल के द्वारा, फिलोक्लोविन के द्वारा, पायरिडॉक्सिन के द्वारा या टोकोफेरॉल के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बी, फिलोक्लो फिलोक्विनोन के द्वारा। ठीक है, इसमें क्या होता है, विटामिन के की कमी की वजह से ये रोग हो जाता है, इसमें रक्त का थक्का नहीं जम पाता है। मानव पीलिया नियंत्रित करता है रक्त आयतन को, नाड़ी दर को, हृदय स्पंदन को या हार्मोन उत्सर्जन को। तो आपका जो पीलिया होता है वो आपका रक्त आयतन को निर्धारित करता है। A option is right. Next question है हमारा, जुलाई 2022 को कौन सा जिला देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बन गया है? ठीक है, जिले देश का। ठीक है, आगरा, बह बह बरहानपुर, जबलपुर या जोधपुर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बुरहानपुर। एक सेकेंड, बुरहानपुर। ठीक है, बी ऑप्शन इज राइट. जो बुरहानपुर जिला है ये जो है मध्य प्रदेश का जिला है और ये जो है हर घर प्रमाणित जिला बन गया है। इसमें जो है दो सौ चौवन गांव के एक लाख एक लाख एक हजार नौ सौ पाँच ग्रामीण घरों को जो है कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध कराया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगस्त 2022, अगस्त 2022 में कौन सा देश मासिक धर्म उत्पाद निःशुल्क उत्पन्न करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? ठीक है, 2022 के अकॉर्डिंग नॉर्वे, आयरलैंड, मैक्सिको या फिर स्कॉटलैंड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड जो है इस श्रेणी वाला मासिक धर्म उत्पाद उपलब्ध कराने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। ठीक है, पीरियड प्रोडक्ट्स ये देता है। अगस्त 2022 में एशियन भारत विश्व विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी? नई दिल्ली में, जकार्ता में, थिम्पू में या नोह पहने में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है D option is right, Phnom Penh में। ठीक है, नो पहन जो है आपका कंबोडिया में स्थित है। अगस्त 2022 में भारत की किस संस्था द्वारा भारत का पहला मैन्युफैक्चरिंग विनिर्माण इंडेक्स फंड जारी किया जाएगा? बजाज फाइनेंस के द्वारा, टाटा फाइनेंस समूह के द्वारा, नवी में म्यूचुअल फंड के द्वारा या फिर H D F C mutual fund के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है नवी म्यूचुअल फंड के द्वारा। सी ऑप्शन इज राइट. ठीक है, C option is right. Next question है हमारा, जुलाई 2022 में किस राज्य में एक नए कर्मझिरी अभ्यारण्य का गठन किया गया है? ऑप्शन है उड़ीसा में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में या फिर मध्य प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो मध्य प्रदेश है। D option is right. Next question है हमारा, अगस्त 2022 में किस भारतीय महिला ने वर्ल्ड वुमेन एंटरप्रेन्योर अवार्ड जीत लिया है? संगीता ने, ईशा तेंदुलकर ने, प्रमीला मिश्रा ने या फिर सावित्री जिंदल ने? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा A option is right, Sangeeta Abhiyan ने। ठीक है, संगीता अभियान ने वर्ल्ड वुमेन एंटरप्रेन्योर अवार्ड जीत लिया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा वर्ष 2021 में सुभद्रा कुमारी चौहान बाल साहित्य सम्मान किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? ऑप्शन है सुमन भारद्वाज को, निहारिका सक्सेना को, विमल रस्तोगी को या फिर अंजना पाठक को। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है सी ऑप्शन इज राइट. ठीक है, बिमला रस्तोगी को जो है सुभद्रा कुमारी चौहान बाल साहित्य सम्मान प्रदान करने की घोषणा की गई है। ठीक है, इसमें और भी अवार्ड दिए गए हैं, जैसे कि सोहनलाल द्विवेदी बाल कविता सम्मान जो दिया गया वो अजय कुमार द्विवेदी उर्फ डॉक्टर अजय प्रसून को दिया गया है। एक और अवार्ड दिया गया है अमृतलाल नागर बाल कथा सम्मान जो दिया गया है वो दिया गया ममता नैग रैया जो कि बदायूं की हैं, उनको प्रदान किया गया है। ठीक है, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर है वो सी ऑप्शन सही है। ठीक है, सुभद्रा कुमारी चौहान जो है बिमला रस्तोगी को दिया गया है। अब हमारे ओनली थ्री क्वेश्चन रह गए इस सेट के। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया, लाइक कर दिया, शेयर कर दिया। ठीक है, जिन लोगों ने नहीं किया तो वो प्लीज़ कर दीजिए। ठीक है, और अपने कमेंट बॉक्स में जा करके आप कमेंट जरूर कीजिए इस वीडियो के कि ये सेशन आपको कैसा लगा है, क्योंकि लास्ट के तीन क्वेश्चन रह गए तो आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, कमेंट जरूर करा करिए क्योंकि कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। आप अब तक कमेंट कर चुके होंगे क्योंकि छोटा सा कमेंट करना रहता है, नाइस, वेरी नाइस, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपको डिटेल से लिखना हो, जो आपकी मर्जी हो, ठीक है, लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, one forty eight, one forty eight question है, बर्मिंघम, बर्मिंघम यूके में आयोजित बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल 2022 में किस देश की तैराक एम्बा मैकियोन ने सबसे अधिक आठ पदक जीते हैं? ऑप्शन है कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या फिर न्यूजीलैंड। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन इज राइट. वो कहाँ की हैं? ऑस्ट्रेलिया की हैं। ठीक है, उन्होंने आठ पदक जीते हैं, उसमें छह स्वर्ण हैं, एक रजत और एक कांस्य है। ठीक है, देखिए एक बात और मैं बता दूं कि हमारे चैनल पर जो है आपकी करंट अफेयर की स्पीडी भी चल रही है। ठीक है, स्पीडी वो कंप्लीट मैं करा रहा हूँ, आपके one liner question, objective question और आगे के जो क्वेश्चंस होते हैं फैक्ट वाइज, वो सभी क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं। ठीक है, तो आप जो है चैनल से बने रहिए, चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं। दिसंबर की जो अपडेटेड करंट अफेयर स्पीडी है वो अभी मैंने चैनल पर डाल रखी है, तो आप वहाँ से जाकर क्वेश्चन कर सकते हैं। अभी वन लाइनर भी डालेंगे एक दो दिन के अंदर ही, और सब कुछ डलेगा आपका। ऑब्जेक्ट शुरुआत के जो पेज होते हैं एक से लेकर साठ पेज तक, वो क्वेश्चन भी डलेंगे। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
जैव विविधता का अर्थ है विभिन्न पादप में पादप एवं वनस्पति जैव विविधता, ठीक है, विभिन्न प्रकार के पादप एवं वनस्पति, विभिन्न प्रकार के जंतु, एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु, विभिन्न प्रकार के विदेशागत पादप एवं जंतु। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी ऑप्शन इज राइट. एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु क्या कहलाते हैं? जैव विविधता कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा और लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर एक वर्ड और बता दूं, क्योंकि जो जैव विविधता शब्द है वो किसने दिया था? तो जैव विविधता शब्द जो है वो वाल्टर जी रोसेन ने दिया था। वाल्टर जी रोसेन के द्वारा ये शब्द दिया गया था जैव विविधता। लास्ट क्वेश्चन है एक सौ पचासवां, पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव की में वृद्धि होती है कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, ऑक्सीजन के कारण या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा B option is right. Carbon dioxide के कारण ग्रीन प्रभाव में ज़्यादा वृद्धि होती है, मतलब ग्रीन हाउस जो होता है उसमें ज़्यादा वृद्धि होती है ग्रीन हाउस गैसेस में कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड सबसे गर्म गैस है। ठीक है, जो ग्रीन हाउस की प्रमुख गैसें हैं वो जलवाष्प है, कार्बन डाइऑक्साइड है, मैथेन है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये गैसेस हैं। ठीक है, तो यही लास्ट क्वेश्चन था। Thanks for watching video, take care, bye bye, धन्यवाद।